हेलो दोस्तो कैसे हैं आप सब आई होप आप सब बढ़ियाई होंगे मेरे चैलन में दोस्तो आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो आज मेरी वीडियो होने वाली है मांसून की ऐसी समस्या से रिलेटिन जिसका सामना हम हर मांसून में फेस करते हैं और खासकर उस समय जब बारिश लगातार होती है जैसे कि आप देखी रहे हैं कि आज कल बारिश लगातार चल रही है और वह समस्या है हमारी छत का टपकना जिसकों की ठीक करवाने के लिए हम धेरो पैसे खर्च करते हैं लेकिन फिर भी कई बार ये समस्या पुरी तरीके से नहीं हो पाती है तो आज मैं उसी समस्या का बहुत ही बड़िया समाधान लेकर आई हूँ जिसमें आपका एक भी रुपया खर्च नहीं होने वाला है चलिए देख लेते हैं इसके लिए हमें क्या करना है दोस्तों जैसे कि यह च्छत आप देख रहे हैं कि इसके ओपर कित फटना शुरू हो जाता है और इस तरीके से उसमें दरारे पढ़नी शुरू हो जाती है और इन दरारों के थ्रू ही पानी धिरे धिरे टपकता है और हमारे घर के अंदर इकठा हो जाता है तो इसको ठीक करने के लिए हमें जुरूत होगी सबसे पहले थर्माकोल की थर्माक बड़े का हम बहुत ही बड़िया इस्तेमाल करने वाले हैं ये देखिए मेरे पास थर्मकॉल की शीट्स पड़ी थी ये मैं इसको इस्तेमाल करने वाली हूँ अगर आपके पास नहीं है तो आपको ये इसली टेशनरी की शॉप से भी मिल सकता है अगर आप लेना चाहें और साथ हमें दूसरी चीज़ की जुरुत होगी वो होगी पेट्रोल की अब मैंने क्या किया है एक मैंने बाल्टी ली है उसके अंदर कम से कम मैंने 100 अमल के आसपास पेट्रोल डाल दिया है अब हम क्या करेंगे जो भी हमारा थर्मकॉल है इसके हमें थोड़े थोड़े से पी वीडियो में दिखाई दे रहा होगा ये कैसे इसके अंदर घुलता चला जा रहा है तो आपने ये जो solution बनाना है आपने इतना बनाना है आपनी छट के हिसाब से आपनी जो quantity है आपनी छट के हिसाब से आपने देखनी है कि आपकी छट पे कितने crack आये हुए है या आपकी कितनी ज़्यादा cracked हो चुकी है उसके हिसाब से आप solution बना ले और बनाने के बाद आपने क्या करना है इसमें आपने या हाथ का आपने बिल्कुल भी use नहीं करना है आप कोई भी लकड़ी या लोही का कोई भी औजार ले सकते हैं जिसकी मदद से आप इसको हिलाए ऐसा करन यह बिल्कुल एकदम glue की तरह हो जाता है LP भी इसके आगे fail हो जाती है इसको मैं दिखा रही हूँ कि जैसे दिखी यह थोड़ा सा हाथ पे लग गया है तो कैसे यह हाथ के ओपर भी चिपकने लगा है जैसे LP चिपकती है उसी तरीके से यह चिपकने लगता है अब आपने क क्या करना है अब यह जो आपका solution सारा बनकर तैयार हो गया है इसको आपने कैसे apply करना है आपने लेना है कोई भी brush और brush की मदस से आपके छट पर जहां जहां भी cracks आई हुए हैं उसके ओपर आपने brush की मदस से इसको लगाते जाना है जैसे ही आप इसको लगाएंगे तो आपने इसको अच्छी तरीके से और भी मजबूत बनाने के लिए आपने इसकी second layering करनी है जैसे ही आप second layering करेंगे तो आप देखेंगे जो आपके cracks है वो धीरे धीरे बंध होते आपको दिखाई देंगे और यह देखिए मेरा final look मैं आपको दिखाती हूँ कि जैसी मैंने second layering की है तो इसके cracks भी धीरे धीरे आपको बंध होते दिखाई देंगे और जैसे यह लग जाएगी तो यह बिल्कुल आपको एक शीशे की तरह दिखाई देगा कि उसके ओपर एक शीशे की coating हो गई है जैसे कि हम सब जानते ही है कि शीशा आपको पता है जहां भी लगा होता ह उसके ओपर आप जितना भी पानी डाले है कोई समान डाले तो उसके आरपार जो है नहीं जाता है तो इस तरीके से एक शीशे की तरह हो जाएगा तो दोस्तो इस तरीके से आपका cracks यह बिल्कुल ठीक हो जाएगा और इससे आपका पानी टपकना बिल्कुल बंध हो अगर दोस्तों आपको मेरी वीडियो जरा से भी helpful लगी है तो प्लीज इसे like करेगा और जादा से जादा share कीजेगा ताकि आपके कोई भी friends या जो भी आपके इस दिक्कत से परिशान है उनको इस समस्या का समधान मिल सके और आप मुझे comment करके बताइए कि आपको ये वीडिय लोग कैसी लगी चलिए दोस्तों मिलती हूं नहीं वीडियो में तिल देन टेक क्यार और बाई बाई